नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे रिलायंस इंडस्ट्री स्टॉक के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो क्लोजिंग रही वो फ्लैट पॉजिटिव दिखी थी और इस समय मंडे को क्या ट्रेंड होगा और इस समय क्या अपडेट्स आ रहे हैं सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं अगर आप हमारे लर्निंग ग्रुप या फिर एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी से जुड़ना चाहते हैं। यहां देखेंगे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यूके के अंदर जो रिलायंस जीडीआर थी उसकी क्लोजिंग वन परसेंट से ज़्यादा की रही है, यानी एक्सपेक्टेशन है कि मंडे को एक पॉजिटिव ट्रेंड दिख सकता है। यहां देखेंगे तो Q4 के अपडेट्स के न्यूज़ जो है तीन दिन पहले के आते दिखे हैं, उसको मैं आपको डिकोड करते दिखूंगा। यहां देखेंगे तो Reliance industry share as a stock lags Sensex can Q4 results set stage for recovery, इस प्रकार के न्यूज दिख रहे हैं। यहां जो भी एनालिस्ट या जो भी ट्रेडिंग कंपनियां हैं उनकी क्या एनालिसिस दिख रही है इसको लेकर के देखेंगे। कोटक इंस्टीट्यूशनल का ये मानना है कि three percent profit year on year basis पे ग्रोथ होते हुए दिखेगा। वहीं एमके ग्लोबल ये कह रही है कि zero point three percent down trend जो है प्रॉफिट होते हुए दिखेगा। एक्सपेक्टेशन देखेंगे तो लगभग सिक्सटीन थाउजेंड करोड़ के आसपास के प्रॉफिट एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। इसके साथ ही देखेंगे तो जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ के निवेश को लेकर के बात कही गई थी वो भी हमने डिस्कस किया था। New energy business, retail store के ग्रोथ और जो फाइव जी के टेलीकॉम नेटवर्क हैं उसके लिए ये पैसे का यूज किया जाएगा। टेक्निकली ये देखेंगे तो इस समय रिजेक्शन प्राइस पे दिख रहा है और जब भी इस प्रकार के ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करता है तो ट्रेंड काफी बड़ा दिखता है और इस समय शॉर्ट टर्म ट्रेडर को टू फोर फोर जीरो से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तक के लेवल दिख सकते हैं। यहाँ इस जोन में अगर ये ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के लेवल को रिस्पेक्ट करता है तो फिर यहाँ से एक बड़ा ट्रेंड दिखेगा और ब्रेकआउट देखेंगे तो three, two three five zero के आसपास का लेवल है। इस समय थ्री थाउजेंड से थर्टी थ्री हंड्रेड तक के लेवल्स भी आते दिखे। ओवरऑल ट्रेंड काफी बुलिश दिख रहा है।